मंत्री nitin gadkari ने प्रदेश की सड़कों के लिए 10,405 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है। प्रदेश में 226 किलोमीटर तक सड़कें बनाई जाएंगी। एमपी में कुल 24 National Highway बनाए जाएंगे। jabalpur में 9 National Highway जबकि भोपाल में 15 National Highway बनाए जाएंगे। केंद्रीय मंत्री गडकरी ने jabalpur में आयोजित लोकार्पण शिलान्यास कार्यक्रम में इस राशि को मंजूरी दी। वहीं इस कार्यक्रम के बाद वो भोपाल भी पहुंचे। लाल परेड ग्राउंड में आयोजित कार्यक्रम में चार सौ अट्ठानवे किलोमीटर सड़क निर्माण की 15 योजनाओं का शिलान्यास किया। गडकरी ने कहा कि एमपी का हाईवे नेटवर्क आने वाले दिनों में अमेरिका के बराबर होगा।
बेटी इस पावन धरा पर आपका स्वागत हमारे सभी।
हमारे लगभग सत्रह जिले इससे लाभान्वित हो रहे हैं। सत्रह जिलों के अंदर अलग अलग प्रकार से, और खास करके चंबल का बेल्ट, मालवा का बेल्ट, ये तो इसके अंदर जितने राजमार्ग है और अपने नगर के किनारे बसे हुए मार्ग है, जैसे मुरैना हो, भिंड हो या ऐसे कई ब्यावरा हो, सबके बाईपास मार्ग बनाने का काम इसी।
आज मुझे खुशी है कि मध्य प्रदेश का National Highway का रोड नेटवर्क काफ़ी अच्छा हो रहा है। हम करीब तीन लाख करोड़ रुपए के 2024 समाप्त होने तक कार्य पूरे करेंगे, शुरू करेंगे या समाप्त करेंगे। और इसलिए विश्वास है कि मैं आप सबको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि 2024 जब समाप्त होगा तो मध्य प्रदेश का National Highway का रोड नेटवर्क अमेरिका के बराबर होगा, ये मैं आपको विश्वास के साथ बताना चाहता हूं।
jabalpur में सीएम डॉक्टर mohan yadav ने चुटकी भरे अंदाज में ओमकार मरकाम को बड़ा ऑफर दिया। सीएम ने कांग्रेस नेता को कहा कि आप गलत पटरी पर बैठे हैं, साथ ही कहा कि आप हमारे साथ आ जाइए, जल्द लोकसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में ओमकार मरकाम को सीएम ने जो कुछ कहा उसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। jabalpur में केंद्रीय मंत्री nitin gadkari ने कई सड़क परियोजनाओं की सौगात दी। इस कार्यक्रम में सीएम डॉक्टर यादव के अलावा कांग्रेस के विधायक ओमकार मरकाम भी शामिल हुए थे। ओमकार मरकाम आदिवासी नेता हैं। वहीं सीएम डॉक्टर यादव के ऑफर पर ओमकार मरकाम का भी बयान सामने आया है। मरकाम ने कहा कि सीएम को मध्य प्रदेश के विकास पर ध्यान देना चाहिए।
एक हमारे डिंडोरी के विधायक ओंकार सिंह जी, कहाँ है मरकाम जी? कहाँ गलत पटरी पे बैठे हो, हमारे साथ आओ, कहाँ मतलब है। चलिए जोरदार अभिनंदन ओमकार सिंह जी का।
मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री जी को बताना चाहते हैं कि आप प्रदेश के विकास में काम करिए, इस तरह से आप दिमाग मत चलाइए, आप प्रदेश के विकास में काम करिए।
वहीं भोपाल में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने बीजेपी पर हमला बोला। कहा कि बीजेपी ने चुनाव में किए गए वादों को अब तक पूरा नहीं किया। nitin gadkari के दौरे पर हमला करते हुए कहा कि वो जो भी सड़क बनाते हैं बगैर टोल टैक्स के नहीं बनाते।
हर चीज टोल से, उसका नाम है nitin gadkari. तो इधर सरकार जीएसटी से केंद्र का बजट बनाती है, जो आम आदमी के जेब से पैसा जाता है। पहले इनकम टैक्स देता था उद्योगपति, जो इनकम होती थी वो देता था। अब सरकार को अर्थ की मदद करते हैं आम आदमी, जो जीएसटी के माध्यम से खाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं, उसमें से निकल के जाता है। तो वो जनता से ज्यादा पैसा ले रहे हैं और फिर वही जनता रोड पे चलती है तो फिर टोल से पैसे लेते हैं, ब्रिज पे चलती है तो टोल से पैसे लेते हैं। तो ये किस तरीका फिनोमा है?
वहीं बीजेपी ने जीतू पटवारी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि प्रदेश को करोड़ों की सौगात मिल रही है, जो कि कांग्रेस को अच्छी नहीं लग रही। प्रदेश बीजेपी के मीडिया प्रभारी आशीष अग्रवाल ने आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस विकास विरोधी है और कोई दूसरा कर रहा है तो उनके, उन्हें तकलीफ हो रही है।
हजार करोड़ की जब सौगातें मध्य प्रदेश को मिलेंगी तो जीतू पटवारी कैसे खुश होंगे? कांग्रेस की तो ये खीज कहें या कांग्रेस को अपने अंदर की आत्मग्लानि कहें कि कांग्रेस की सरकारों ने इस तरह के विकास कार्य क्यों नहीं किए। तो जो जीतू पटवारी जिस लॉजिक से पार्टी गई तेल लेने कहते हैं, उसी तरीके से ये बयानबाजी करते हैं। ये मध्य प्रदेश के लिए सौभाग्यशाली दिन है। मध्य प्रदेश के आर्थिक ग्रोथ का इंजन ये सड़कें बनेंगी और मध्य प्रदेश के रहवासियों के लिए ये सुगमता लाएगी।
कांग्रेस नेताओं में हुए विवाद।